नमस्कार, मेरा नाम है नकुल कुमार और आप देख रहे हैं न्यूज़ एटीन। पूर्वी चंपारण जिले के सूर्यपुर पंचायत के धरमुहा में मैं हूं अभी और यहाँ पर हमारे साथ एक किसान हैं जिन्होंने घिउड़ा की खेती की है, जिसे आम बोलचाल की भाषा में नेनुआ भी बहुत सारे लोग कहते हैं। तो ये घिउड़ा की खेती कितने प्लॉट में इन्होंने किया हुआ है और क्या प्रोडक्शन है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन दिख रहा है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा चारों तरफ कैमरा करके, तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन दिख रहा है और आप देख सकते हैं। और इस पर क्या लागत है, क्या इनकम है, इन सभी विषयों पर बातचीत करते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
खोखन दास।
जी खोखन दास जी, ये जो घिउड़ा जो नेनुआ आपने खेती की है, कितने ज़मीन में आपने किया हुआ है इसको?
ये तीन कट्ठा में है।
मात्र तीन कट्ठा में।
हाँ।
प्रोडक्शन कितना है?
प्रोडक्शन अब बुझिए एक दिन अतरी अड़तालीस घंटा में एक क्विंटल लमसम।
हम्म। माने हर एक दिन के बाद एक कुंटल।
हाँ।
अच्छा, और रेट क्या मिल जाता है?
रेट मार्केट में पंद्रह सौ कभी अठारह सौ कभी चौदह ही सौ यानी पंद्रह सौ के लगभग मान कर चलिए।
हम्म। मिल जाता है।
तो इसको तो बेच रहे हैं हमने पैंतीस सौ रुपये क्विंटल था उस समय से।
हम्म हम्म।
आज तक बिक रहा है अभी मार्केट में ज़्यादा फलन हो गया इसलिए रेट कुछ घटा है।
आ, कौन सा बीज यूज़ कर रहे हैं इसके लिए?
ये क्लाउस कंपनी का बीज है हाइब्रिड है।
क्लाउस कंपनी का है, हाइब्रिड है। अच्छा, तो ये आ, पहले आ, क्या इसका कभी खेती किए हुए हैं या फिर?
हाँ इसके पहले अब दस कट्ठा किए हैं तोड़ते तोड़ते हार गए थे इसलिए इस साल कम लगाए हैं।
जी। तो खुद ही अकेले करते हैं या फिर घर के परिवार के साथ करते हैं?
हाँ। हाँ बाल बच्चा पढ़ के आता है तो कुछ हेल्प करता है।
हाँ, लेबर मजदूर की क्या इधर स्थिति है?
इधर लेबर मजदूर का कुछ तो किल्लत है लेकिन उसी में अपना समय निकाल लेते हैं।
जी। हाँ, कितना लागत आया इसे छः कट्ठा के प्लॉट में करने में?
नहीं ये तीन कट्ठा हाँ ये तीन कट्ठा में इसमें घेवड़ा में कोई ख़ास खर्चा नहीं है।
ती, सॉरी तीन कट्ठा के प्लॉट में। हाँ। हम्म।
इसको दस दिन पंद्रह दिन पर भी दवाई दीजिए कोई दिक्कत नहीं है।
आ, कितना शुरू में खर्च हो जाता है?
शुरू में वही रोप खाद हल्का फुल्का खाद और यही जो पाझा तार सूतरी लगाने में जो खर्चा है।
हम्म। बस लगभग
लगभग मान के चलिए इसमें तीन हज़ार रुपया खर्चा हुआ होगा।
तीन कट्ठा में तीन हज़ार।
हम्म।
और खाद बीज वगैरह पे?
हम्म खाद बीज तीन कट्ठा में सब मिला जुला के सात आठ हज़ार रुपये का खर्चा है।
खाद बीज वगैरह पे एक बार सात आठ हज़ार लगा और उसके बाद एक महीना में।
एक बार नहीं एक महीना में लगाए हैं। हाँ और इसके बाद इस पैंतीस चालीस दिन के बाद आमदनी देने लगा है।
हाँ। हम्म। तो आ, आ, क्या कहते हैं इसके लिए लोकल मार्केट मतलब जाते हैं या फिर यहीं से बिक जाता है?
हम लोग ना आया मंडी ले जाना पड़ता है।
खुद से ले जाना पड़ता है?
हाँ।
कि कोई व्यापारी यहाँ नहीं आते हैं?
व्यापारी खेत में नहीं पहुँचता है मंडी में जाने से एक से एक व्यापारी है अपना जी से अब व्यापारी आएगा तो दो रुपया कम रेट लगाएगा, मंडी में खुला रेट जो खुल जाता है बिक जाता है।
और और क्या बाहर भी कहीं बेचते हैं, दिल्ली हो कलकत्ता हो गया वगैरह?
ना, खीरा बाहर चल जाता है, लौकी बाहर गया है, लेकिन घिउरा लोकले में सेल हो जाता है।
हम्म। लोकल में ही सेल हो जाता है। किसान हैं और ये बता रहे हैं जैसा कि, कि मात्र तीन कट्ठा का प्लॉट है, इतना छोटा सा प्लॉट है और इसका
महीना में पंद्रह कुंटल एकदम इजी है।
पंद्रह कुंटल निकल जाता है। तो आ, हर एक दिन पर एक कुंटल का प्रोडक्शन यहाँ से होता है तीन कट्ठे के प्लॉट से। और लोकल मार्केट में पंद्रह से लेकर पैंतीस रुपये तक का इनका रेट मिल जाता है। जैसा कि बता रहे थे रेट ओपन जो हुआ था वो लगभग तीस पैंतीस रुपये से हुआ था और अभी लगभग पंद्रह बीस रुपये इनको रेट मिल रहा है।
पैंतीस रुपये।
और अक्टूबर के महीने तक ये जो है ये फलन में रहेगा और एक बार लगभग आठ हज़ार से नौ हज़ार रुपये का इन्होंने इस प्लॉट पे खर्च किया है और उसके बाद से लगातार जो है ये हर दूसरे दिन एक क्विंटल का प्रोडक्शन दे रहा है। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि एक जॉब के बराबर अगर खेत में मेहनत किया जाए तो एक जॉब के बराबर जो है वो हर महीने जो है इनकम है। और आ, लोग कहते हैं कि खेती किसानी जो है आ, कहीं ना कहीं जो है इस घाटे का सौदा है। आप क्या कहते हैं?
ना, किसानी में यदि तरीका से किया जाए तो कोई घाटा नहीं है।
हम्म
वही तरीका उसका सिस्टम बिगड़ जाने के बाद में नुकसान होता है।
हम्म हम्म
सही समय पर दवाई दे दीजिए, सही समय पर उसका पाझा लगा दीजिए तो इसका सही प्रयोग हो जाने से खाद दवाई ये कभी भी हमेशा रुपये पॉकेटे में रहेगा।
हम्म हम्म। और ये क्या आपके इस काम में जो है कोई उद्यान पदाधिकारी हों या फिर कृषि विज्ञान केंद्र, इसका कोई सहयोग मिला है क्या?
ना, आज तक नहीं मिला है, जो किए हैं अपने।
आ, खुद से किए हैं, सब्सिडी वगैरह ये सब कुछ नहीं?
ना। के पहले हमने बिजली कंपनी के सुपरवाइजर थे।
जी।
आ, लगातार सात आठ साल का है, जिससे परिवार मेंटेनेंस में बड़ी दिक्कत हो रहा था।
हम्म।
लगभग वहाँ पच्चीस तीस हज़ार महीना कमा लेते थे।
अच्छा।
उसके बाद खेती पकड़े हैं, खेती से जम कर इसे बेटा बेटी सब पढ़ रहा है, खेती
किस कंपनी में थे? बिजली कंपनी किस कंपनी में?
ना, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू से थे,
हाँ। अच्छा, मतलब बिजली कंपनी में टेक्नो पावर में सुपरवाइजर के पद पे थे।
टेक्नो पावर में थे। हाँ, सुपरवाइजर में थे।
क्यों नौकरी छोड़ना पड़ा?
उससे मेंटेनेंस में दिक्कत हो रहा था।
जी।
बीस पच्चीस हज़ार में बाल बच्चा पढ़ कर दिक्कत हो रहा था।
हम्म हम्म।
और घर हम बाहर रहने पर घर भी, घर का गाइडलाइन भी अच्छा नहीं हो रहा था।
कहाँ पर थे?
अब खेती करके हमने कई जगह काम किया, Bihar शरीफ, शिवहर,
हम्म मतलब Bihar में ही। तो घर का मेंटेनेंस नहीं हो पा रहा था।
हाँ, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, लगातार इसी जगह जॉब किए थे, लेकिन मेंटेनेंस नहीं हो पाया।
तो घर का मेंटेनेंस?
बाद में खेती डट के करना शुरू कर दिए।
हम्म
ठीक है, बेटा दोनों ट्वेल्व में पढ़ रहा है, बेटी भी इंटर में पढ़ रही है।
हम्म
और खेती बाड़ी इससे हमारा मुनाफा यही है, सब्जी थोड़ा बहुत कर लेते हैं, उससे मेंटेनेंस हमारा खेती सात एकड़ गन्ना का शुरू से अंत तक सारा खर्चा ये खेती ही दिया है।
हम्म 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 हम्म।
और गन्ना तैयार हो जाएगा तो वही हमारा मुनाफा हुआ।
वही मुनाफा हुआ। तो अ, फिर
गन्ना भी लगभग तीन हज़ार कुंटल हो जाएगा दिसंबर।
हम्म, तो तो परिस्थिति वक्त आपने जॉब छोड़ा या फिर किसी से प्रेरणा मिली कि खेती करो?
देख रहे हैं पारिवारिक संतुलन बिगड़ जाएगा या हम यहाँ नहीं रहेंगे, बाल बच्चे का गाइडलाइन अच्छा नहीं रहेगा।
हम्म।
खेती कमा लेते हैं तो बाल बच्चे का भी गाइडलाइन अच्छा रहता है, सब सुरक्षित है।
घर परिवार को समय दे पाते हैं।
समय दे पाते हैं, उसमें दे नहीं पाते हैं।
कोई मतलब आपसे कहा भी कि आके खेती कीजिए, पत्नी वगैरह कोई भी ऐसा?
ना हमने अपने ही देखे हैं कि ये मेरे पास प्लॉटे है नौ एकड़ का।
हम्म।
देखे हैं ये उसके बाद हमने एग्रीकल्चर से एग्रीकल्चरे में हम काम किए थे बिजली में।
जी।
तो लगाए हैं पहले बोरिंग, मोटर, उस समय हमारे क्षेत्र में नहीं था।
हम्म। हम्म।
दो हज़ार हम सो पंद्रह सोलह में यहाँ बिजली के लगा कर इन जाँच करा कर उसका मीटर ऑनलाइन करा लिए हैं।
हम्म।
उसके बाद बिजली के सुविधा ही मेरा खेत का एक नंबर प्राथमिकता है।
मतलब सरकार ने बिजली की सुविधा खेतों तक दी है, अच्छा किया है।
हाँ बहुत इसी से हमारा खेत का बहुत सुविधा हो गया।
तो कब जॉब छोड़ा था आपने? 2000
लगभग दो हज़ार पंद्रह सोलह में, न सत्रह में।
और उसी समय सत्रह में बिजली की जब सुविधा हो गई, पानी की सुविधा हो गई तो जॉब छोड़ के खेती में जुट गए।
खेती में जुट गए।
तो बड़ी रोचक कहानी थी कि किस तरह से इन्होंने बिजली विभाग में टेक्नो पावर, बिजली विभाग में टेक्नो पावर कंपनी थी और उसमें ये सुपरवाइज़र के पद पर कार्य कर रहे थे। और फिर जब इन्होंने देखा कि उससे कुछ नहीं हो पा रहा है तो फिर उन्होंने जॉब छोड़ दिया। और जॉब छोड़ने के बाद इन्होंने एग्रीकल्चर शुरू की, सब्जी की खेती शुरू की और गन्ना की खेती शुरू की। और इस तरह से अलग अलग खेती करके जो इनको मुनाफा दिखा वो कहीं ना कहीं लगता है कि गवर्नमेंट जॉब से बेहतर है कि या किसी प्राइवेट जॉब से बेहतर है।
महीना में हमारा चालीस से पचास हज़ार रुपया खर्चा है।
हम्म।
सारा मेंटेनेंस की खेती ही दे रहे हैं।
और अलग अलग खेती से भी इन मुनाफा आता है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं किसान जो हैं अब बिजली की जो है खेतों तक पहुंच हो जाने के बाद से, पानी की पहुंच हो जाने के बाद से परिस्थितियां बदल गई हैं। पूर्वी चंपारण से नकुल कुमार, न्यूज़ 18।